अगर हम किसी को रात दिन याद करते हैं, हर पल याद करते हैं, सोते खाते उठते बैठते किसी को याद करते हैं, तो सामने वाले इनसान के साथ में क्या होता है? मैं याद के उपर बहुत सारे वीडियों कर चुकी हूँ और इस बात को मैं बहुत ज़्यादा डीटेल में शेर करती हूँ आप सब लोगों ने इस बात का experience भी किया होगा जिसे आप बहुत ज़्यादा याद करते हैं हर पल याद करते हैं या तो उससे आपका रिष्टा खराब हो जाता है या फिर सामने से कोई भी reply नहीं आता है अगर आप manifest कर रहे हैं तो वो manifestation complete नहीं होता है और अगर वो on and off mode पर चल रहा है या already थोड़े से खराब mode पर चल रहा है और उससे आप continue याद कर रहे हैं continue हो वो चीज वो इनसान वो रिष्टा आपके दिमाग में चल रहा है तो वो और खराब और खराब और खराब होता चला जाता है हालत बत से बत्तर हो जाते हैं तो ये क्या है और कैसे काम करता है आज इस पर बात करते हैं ठीक है अगर आप किसी को रात दिन याद करते हैं माली जी ए नेगिटिव वे में याद करते हैं रो के याद करते हैं या पॉजिटिव वे में याद करते हैं बहुत खुश हो के याद करते हैं प्यार से याद करते हैं कैसे भी याद करते हैं करें हैं लिकिन आप continue याद कर रहे हैं तब क्या होता हैी त्व प्रो pillar ने बहुत हम आपने होनहें अपने त्वह मेच 10 Um उनको अगर लिखें, और टाइप करते रहें, करते रहें, करते रहें, करते रहें, हैं आपको लगता है कि सामने वाले के साथ कुछ होगा सामने वाले के साथ कुछ होगा सामने वाले के साथ कब कुछ होगा जब यह जितने भी आपने टाइप किये हैं मैसेज सामने वाले को सेंड करोगे और सेंड कैसे करेंगे छोड़के लेट गो उसको याद करने के अलाव दुख होके या खुश हो करके बहुत सारी चीज़ें हैं बहुत सारे काम है मैं उनके दियान लगा सोता हूं या लगा सकता हूं बार-बार ध्यान बठकता है लेकिन किर भी हम उन चीजों पर बार बार ध़्यान लेकर का जएंगे तो दीरे दीरे प्रैक्टिस से क्या होगा कि आप सेंड करना सीठ जाएंगे आप छोड़ेंगे तब जा करके सामने वाले के साथ कुछ होगा लेकिन अगर कांटिनियों आप ही रात दिन याद कर रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ आप टाइपिंग मोड पर हैं टाइपिंग कि सामने वाला अगर एंढ़स में कभी को देखता भी को बश्य ons Tears अब पीसी के साथ चेल्टिंग कर रहे हैं बात करें हो रहे हैं वापर टाइपिंग मोचाति एक दिन दो दिन तिन दिन चार दिन दो महिना चार दो स सार तो क्या करेंग को स्कुक्रव हैं क्लेंडा तो अगर आप भी रात दिन ये चीज़ें कर रहे हैं तो यहां पर ये समझ लेनी की ज़रूरत है कि आप सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग मोड पर हैं आप सामने अले तक अपने मैसेज़स को पहुंचने नहीं दे रहे हैं क्योंकि आपका टाइपिंग जो है वो खतम ही नहीं हो रहा है तो यहां पर खुद की प्राक्टस से आप इस टाइपिंग को यहां पर खतम कर सकते हैं और चीज़ों को आगे जाने के लिए छोड़ सकते हैं अगर आपके भी मन में यह वाला खयाल आता है कि मैं रात दिन उसे याद करती हूं या करता हूं पर सामने वाला तो मुझे याद करता ही नहीं करती ही नहीं तो reason यहीं है क्योंकि आपने यह सिलसले को बहुत जादा पकड़ करके रखा हुआ है और सामने वाले को show कर रहे हैं कि आप बहुत desperate हैं टाइपिंग एन टाइपिंग एन टाइपिंग कर रहे है तो obviously energy रूप में किसी को अगर आप समझ में आते हैं तो हमापर typing नहीं समझ में आएगा लेकिन आपका जो desperation है आपकी जो energy निकल रही होती है वो energy रूप में उसको भी समझ आ रही होती है पिकर हम सब ही energy है तो समझ आ जाता है अगर कोई इंसान बहुत negative हो और वो हमारे आसपास से निकले हमने उसे जिंदगी में कभी भी बात ना के हो तब भी हमें feel हो जाता है कि कुछ negativity सी लगी हमें तो वो energy है तो अगर आप positive भी याद करें मान लीजे कि आप बहुत positive होके I miss you बहुत कुछी से तुम्हारी याद आ रही है टाइपिंग हो रही है बस अच्छे हो रही है लेकिन टाइपिंग हो रही है तो यहां पर यह चीज समझने की जरूरत है कि आप सिर टाइपिंग मोड पे रहना चाहते है या सेंड वाले बटन को भी आप दबाना चाहते है तो अगर आप सेंड वाले बटन को दबा देंगे तो आपका काम बहुत जदी हो जाएगा अपने में रखिए गा याल अपने अपसे की ज़िए सारा प्यार तक वो ट्रैक्ट करें धी सारा प्यार I love you all टाडा